Hello beautiful friends, welcome back to my channel. काफ़ी बार लोग मुझसे पूछते हैं कि हम कंफ्यूज हैं इतनी सारी रेमेडीज़ देखने के बाद कि हम कौन सी रेमेडी यूज़ करें जो हमारे बालों की सभी प्रॉब्लम को दूर करे। तो फ्रेंड्स, इसका जवाब आपको आज इस वीडियो में मिल जाएगा, क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताने जा रही हूँ जो आपके बालों को काला करता है, घना बनाता है, लंबा और चमकदार भी बनाता है। साथ ही साथ ये बालों का झड़ना रोग, डैंड्रफ की प्रॉब्लम को ऑलमोस्ट दूर भी करता है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, इससे आपका प्यार झलकता है। फ्रेंड्स, इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको सबसे पहले चाहिए फ्रेश आंवला। ये फ्रेश आंवला आपको किसी भी सब्जी वाले के पास आराम से मिल जाएगा। आंवलों को आपने टुकड़ों में कट करना है और इसको मिक्सी में बारीक पेस्ट बना लेना है, जैसे चटनी जैसा पेस्ट होता है वैसे ही। आंवलों को पीसने के बाद आपको किसी छन्नी की मदद से या तो फिर कपड़े की मदद से इसका पानी निकाल लेना है, इसका जूस निकाल लेना है अच्छी तरह से। यानी कि आंवले के रस को, आंवले के पानी को हमें सेपरेट कर लेना है अच्छी तरह से। ये एकदम फ्रेश होना चाहिए। आंवले में होता है विटामिन सी, जो कि आपके बालों को सफ़ेद होने से रोकता है, साथ ही आपके बालों को नेचुरली ब्लैक करता है और हाँ, साथ ही आपके बालों का झड़ना भी रोकता है और आपके बालों को घना बनाने में काफ़ी मदद करता है। अगर आपके बालों का झड़ना नहीं रुक रहा है तो आप अपने बालों की जड़ों को मजबूत बनाने के लिए इस इंग्रेडिएंट को अपने घर में रखना अभी से स्टार्ट कर दीजिए। अब दूसरा इंग्रेडिएंट आपने लेना है फ्रेश एलोवेरा जेल। इस फ्रेश एलोवेरा जेल को मैंने पील ऑफ किया और इसका पेस्ट बनाने के लिए मिक्सी के जार में डाला। आप देख सकते हैं इसका कितना अच्छा फाइन पेस्ट बन गया है। अब हमें इसे आंवले के जूस में डालकर अच्छी तरह से दोनों को मिक्स करना है या तो फिर फेंटना है। आप बोल सकते हो कि आपस में इन दोनों चीज़ों को इतनी अच्छी तरह से मिक्स करना है, इतनी अच्छी तरह से फेंटना है एक दो मिनट के लिए कि ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। ये हमारे बालों के लिए एक ग्रेट, एक मैजिकल कंडीशनर है, एक ग्रेट मैजिकल मेडिसिन है, एक ग्रेट मैजिकल टॉनिक है जो आपके बालों को एक नई जान देगा, आपके बालों को चमकदार बनाएगा और आपके बालों की हर एक प्रॉब्लम को जड़ से दूर करेगा। लगाने का तरीका बहुत ही आसान है। आप किसी कॉटन की हेल्प से या तो फिर ड्रॉपर की हेल्प से अपने बालों की जड़ों में लगाएं। एटलीस्ट टू आवर यानी कि दो घंटे इसको लगाकर आप ज़रूर छोड़ें। उसके बाद आप जैसे नॉर्मल शैम्पू करते हैं वैसे ही कर लें। फिर आप देखोगे कि आपके बालों का झड़ना किस तरह से रुक रहा है, आपके बाल किस तरह से नई ग्रोथ ले रहे हैं, नई तरह से लंबे हो रहे हैं, घने हो रहे हैं और जो आपके नए बाल निकलेंगे जड़ों से वो भी ऑलमोस्ट काले आएंगे।
आई होप जिन्होंने भी वीडियो देखा हो उनके लिए ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव हो, अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करते हुए नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबाएं अपडेट्स के लिए। मिलते हैं आपसे न्यू और इफेक्टिव वीडियो के साथ। And thank you so much for watching. Bye bye.